दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel Afzal LLB को और दबाइए बेल आइकॉन अपडेट हर नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर कोई पत्नी अपने पति पर या फिर अपने ससुराली जन या फिर उनके रिश्तेदारों पर कोई भी दहेज उत्पीड़न का झूठा केस कर देती है तो सबसे पहले पति पक्ष को क्या करना चाहिए अपने प्रोटेक्शन में, ताकि वो खुद को बचा सकें, खुद को सिक्योर कर सकें। और ज़्यादातर जो देखा गया है वो ये है कि अगर कोई ऐसा कोई दहेज उत्पीड़न का केस होता है तो पति पक्ष डर जाता है और अनजाने में गलती से ऐसे काम कर बैठता है जिसका खामियाजा उसको बाद में भुगतना पड़ता है, या फिर ऐसी कोई गलतियाँ कर बैठता है जो कि उसको नहीं करनी चाहिए थी, जिसकी वजह से वो और फंस जाता है। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। यकीन मानिए कि अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेंगे तो आप इस टाइप के दहेज उत्पीड़न के केस की किसी भी FIR से आप नहीं डरेंगे। आपको पता होगा कि आपको आगे क्या करना है और आप अपना बचाव कैसे कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ आपको ये वीडियो देख के मालूम पड़ जाएगा। तो वीडियो को ज़रा भी आप स्किप ना करें। तो चलिए समय ना गवाते हुए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात ये है कि अगर पत्नी ने कोई भी ऐसी FIR की है जो दहेज उत्पीड़न से रिलेटेड है, फिर चाहे आपके आई I mean mean, पति पक्ष के पेरेंट्स को इन्वॉल्व किया हो, उनके रिश्तेदारों को इन्वॉल्व किया हो, पति को इन्वॉल्व किया हो, तो ऐसे मामले में आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चार सौ अट्ठानवे के मामले में पुलिस तो वैसे भी आपको गिरफ्तार नहीं कर सकती है। लेकिन फिर भी क्योंकि आप पे एक केस हुआ है तो एक ना एक आपके लिए एक हेडक तो है, कोर्ट कचहरी में आपके चक्कर लगाने पड़ेंगे तो आपको एक परेशानी तो रहेगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर वो केस FIR के ज़रिए हो रहा है, थाने में कोई FIR दर्ज कराई गई है, तो ऐसे मामले में क्या है, सबसे पहले आपको थाना प्रभारी से मिलना है। ध्यान रहे, थाना प्रभारी आपको गिरफ्तार नहीं कर सकता, क्योंकि चार सौ अट्ठानवे की जो भी तीन सौ तेईस, चार सौ अट्ठानवे, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, अमूमन इन्हीं धाराओं में FIR दर्ज होती है दहेज की, तो इन मामलों में पुलिस गिरफ्तार नहीं करती है। तो आप बिल्कुल भी डरें नहीं, बल्कि आप अपनी बेगुनाही का सबूत थाने वालों को दें, बताएं कि ऐसी कोई घटना नहीं है और जानबूझ करके पत्नी ने आप पर दबाव बनाने के लिए या फिर आपसे छुटकारा पाने के लिए या फिर जो भी रीज़न रहा हो, आप बेहतर जानते हैं आपके घर की क्या कंडीशन है, अगर पत्नी ऐसा कोई केस कर रही है तो क्यों कर रही है, वो सारी चीज़ें आप रख सकते हैं। या फिर आप बेकसूर हैं, ऐसा कुछ हुआ नहीं है, मान लीजिए उसने बोला कि मारपीट की गई, ये किया गया, वो किया गया, लेकिन पता चलता है कि घर का कोई भी सदस्य उस समय उस घटना के वक्त वहाँ पे मौजूद नहीं था, या फिर घर का कोई एक सदस्य कोई जॉब वगैरह करता है तो उसकी अटेंडेंस शीट निकलवा के दिखाई जा सकती है कि देखो इनका इसमें नाम इन्वॉल्व किया गया है, जबकि ये उस समय वहाँ पर अपनी ड्यूटी पर ज्वाइन ज्वाइन ड्यूटी पर थे। तो इस तरह से ये बताया जा सकता है कि ये जो FIR कराई गई है ये झूठी है। अब यहाँ पर थाना प्रभारी को अगर लगता है कि हाँ ये मामला ऐसा हो सकता है, तो उस मामले में वो उस FIR में एफआर लगा सकता है। जो भी आपने थाने में एविडेंस दिए हैं, जो भी आपने थाने में अपनी बात बताई है, तो उन एविडेंस के आधार पर थाना प्रभारी हो सकता है कि जिसका उस FIR में, उस अपराध में हाथ न हो, उस संबंध में हो सकता है कि वो उसके नाम निकाल दे, ठीक है। तो FIR में भले ही नाम है, लेकिन जो वो कोर्ट में अपनी फाइनल रिपोर्ट के रूप में जो भी चार्जशीट लगाएगा, हो सकता है कि उन लोगों के नाम उसमें से निकाल दिए जाएँ। तो इस मामले में आप थाना प्रभारी से बात कर सकते हैं। दूसरी बात दूसरी बात यह है कि अगर थाना प्रभारी को आप ये यकीन दिलाने में कामयाब हो जाते हैं एविडेंस के आधार पर कि ये FIR झूठी है, तो उस मामले में थाना प्रभारी उसमें FIR लगा सकता है। FIR का मतलब होता है फॉल्स रिपोर्ट। अगर फॉल्स रिपोर्ट लग गई तो उस मामले में आप मतलब कि फिर तो आप पे कोई केस चलेगा ही नहीं। जब FIR ही झूठी हो जाएगी, जब FIR में जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें जब एविडेंस पुलिस को मिलेगा ही नहीं और जो भी संबंधित एविडेंस मिल रहे हैं वो भी फॉल्स मिल रहे हैं, तो उस मामले में वो FIR लगा देगा तो आप पर कोई केस चलेगा ही नहीं, मामला वहीं ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर थाना प्रभारी आपकी बात से सहमत नहीं है और वो उसमें से नामों को नहीं निकाल रहा है या फिर उसमें FIR नहीं लगा रहा है या फिर वो अपोजिशन से मिला हुआ है, लड़की लड़की पक्ष से पहले से मिला हुआ है, आपको ऐसा लगता है कि उसने पैसे वगैरह ले लिए हैं, ऐसा कोई भी रीज़न है, अगर आपको लग रहा है कि वो ऐसा कुछ गलत कर रहा है या फिर जानबूझ करके आपको इग्नोर कर रहा है या फिर वो भी आपको फंसाना चाहता है अपोजिशन से मिल करके, तो आप ऐसा कर सकते हैं, उस FIR की कॉपी ले लीजिएगा एक और आपको जाना है हाई कोर्ट। हाई कोर्ट काय के लिए जाएंगे? CrPC ki dhara 482 के तहत उस FIR को क्वेस के लिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये FIR झूठी कराई गई है और आपके पास एविडेंस है या फिर उसमें ऐसी कोई लाइन है जो प्रैक्टिकल नज़र नहीं आती, ऐसा लगता है कि ये जो FIR है ये प्रैक्टिकल नहीं है, तो उस मामले में उसके आधार पर उसे आप क्वेस के लिए हाई कोर्ट जा सकते हैं, उसको क्वेस करा सकते हैं। अगर क्वेस हो गई FIR, क्वेस का मतलब है कि रद्द होना, अगर FIR रद्द हो गई तो ना ही कोई केस चलेगा, ना ही उस FIR पर कोई इन्वेस्टिगेशन होगा, तो मामला यहीं ख़त्म हो जाएगा और आप इस तरह के केस से खुद को बचा लेंगे। दूसरी बात, अगर FIR क्वेस नहीं होती है तो जो उसने रिश्तेदारों के, जो परिवार के लोगों के नाम लिख दिए हैं, उनके नामों को निकलवाने के लिए आप हाई कोर्ट जा सकते हैं और मे बी हो सकता है कि आपकी FIR क्वेस हो जाए या फिर जो आपके रिश्तेदार हैं, जो आपके पेरेंट्स हैं, मे बी हो सकता है कि उनके नाम हाई कोर्ट निकाल दे। दूसरी बात, तीसरी बात यह है कि हो सकता है कि कोई उसमें स्पेसिफिक धारा हो जो कि गिरफ्तारी की बनती हो, जैसे कि चार सौ अट्ठानवे के साथ तीन सौ चौबीस या तीन सौ पच्चीस जैसे सेक्शन हो, या फिर कोई बड़ा सेक्शन हो जैसे कि तीन सौ छब्बीस जिसमें एक्यूज्ड की गिरफ्तारी हो सकती है। तो ऐसे मामले में आप not arrest के ऑर्डर के लिए भी जा सकते हैं अगर उसमें कोई ऐसी गिरफ्तारी वाली धारा है तो। ऐसा नहीं है कि गिरफ्तारी वाली धारा नहीं है फिर भी आप जाओ के हाई कोर्ट जा रहे हैं not arrest के लिए, तो उसका मतलब नहीं बनता है। लेकिन अगर कोई जैसे कि तीन सौ छब्बीस है, तीन सौ सात है, उसके साथ चार सौ अट्ठानवे जैसी धाराएं हैं, चार सौ अट्ठानवे ए जैसी धाराएँ हैं, तो इस मामले में तो पुलिस आपको गिरफ्तार कर सकती है। तो ऐसे मामले में आप नॉट अरेस्ट के लिए या फिर आप एंटीसिपेटरी बेल के लिए अपने डिस्ट्रिक्ट में, डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट है वहाँ पे एंटीसिपेटरी के लिए बेल डाल सकते हैं। वहाँ से अगर खारिज होती है तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, क्वेस के लिए भी जा सकते हैं, नामों को निकलवाने के लिए भी जा सकते हैं, एंटीसिपेटरी बेल के लिए भी जा सकते हैं, नॉट अरेस्ट ऑर्डर के लिए भी जा सकते हैं। तो ये बहुत सारे बेनिफिट हैं जिसकी वजह से आप खुद को बचा सकते हैं और बाद में कोर्ट में एविडेंस के तौर पर जो भी आपके पास प्रूफ हैं, जब, जब डिफेंस एविडेंस स्टेज आती है तब आप उसमें दे सकते हैं और अपना बचाव आप कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल बेस्ट तरीका होता है इस तरह के केस से डील करने का। सो गाइज़, ये था पूरा video. I hope you like this video. अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।